नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी लोगों का आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट टारगेट alok में। मैं एन के सिंह आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। आशा करूंगा कि आप सभी लोगों की पढ़ाई लिखाई का कार्य बहुत बेहतरीन सुचारू रूप से चल रहा होगा और कहीं से किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या या दुविधा आपको नहीं आ रही होगी। कॉन्सेप्ट थ्रू क्वेश्चन की सीरीज में आप पीछे लगे हुए फिगर से आज समझ ही गए होंगे कि आज हम स्केलेटन सिस्टम को कवर करने वाले हैं, आज हम कंकाल तंत्र को कवर करने वाले हैं। कंकाल तंत्र एक महत्वपूर्ण चैप्टर है आपके UPPCS, RO-ARO या खंड शिक्षा अधिकारी के लिहाज से। तो आज हम 25 क्वेश्चन की सहायता से इस पूरे चैप्टर को हम खंगालने का प्रयास करेंगे और मेरा विश्वास है कि जितने ऐसे लोग हैं जो कंकाल तंत्र से संबंधित कुछ भी नहीं जानते, कुछ भी नहीं समझते, इस लगभग एक घंटे की क्लास के बाद वह कंकाल तंत्र से संबंधित कोई भी क्वेश्चन आएगा उसको कर पाने में वह समर्थ होंगे। बशर्ते आप कॉपी और पेन को लेकर बैठिएगा और जो भी क्वेश्चन के साथ साथ जो भी मैं अतिरिक्त फैक्ट आपको देता जाऊंगा उन सारी की सारी चीजों को आप अपनी कॉपी में नोट डाउन करते चलिएगा, ठीक है। हमारी इस पतली सी त्वचा के अंदर सबकी वास्तविकता यही है, बाकी सब झूठा है, सबका कंकाल तंत्र बिल्कुल ऐसे ही है। इसी वजह से कहा जाता है कि जीवन में मुस्कुराते रहिए, खूब आनंदित होकर जो भी कार्य करना है वह कार्य करते रहिए। चलिए शुरुआत करते हैं सेशन की, शुरुआत करते हैं क्वेश्चंस की। क्वेश्चन को पढ़ेंगे, उत्तर करने का प्रयास करेंगे। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि निम्नलिखित में से डब्ल्यूबीसी का निर्माण कहां पर होता है? डब्ल्यूबीसी का निर्माण कहां पर होता है? लाल अस्थिमज्जा, पीत अस्थिमज्जा, स्नायु, कंडरा। Red bone marrow, yellow bone marrow, muscles या कंडरा, इनमें से व्हाइट ब्लड सेल्स यानी कि हमारी जो श्वेत रुधिर कोशिका होती है उस श्वेत रुधिर कोशिका का निर्माण कहां पर होता है? ध्यान से मेरी बात को समझने का प्रयास करिएगा। हमारे शरीर में स्केलेटन, हमारे शरीर में स्केलेटन यानी कि कंकाल का कार्य क्या होता है? कंकाल के कार्य की अगर आप बात करेंगे तो यह मनुष्य के शरीर को एक निश्चित आकार प्रदान करता है। ध्यान से समझने का प्रयास करिएगा। ऐसा सिस्टम जो मनुष्य के शरीर को एक निश्चित आकार प्रदान करता हो, साथ ही साथ मनुष्य के शरीर को सुरक्षा प्रदान करता हो और साथ ही साथ वह रुधिर कोशिकाओं का निर्माण करता हो, रुधिर कोशिकाओं का निर्माण करता हो, ऐसे तंत्र को हम क्या कहते हैं? ऐसे तंत्र को हम कंकाल तंत्र कहते हैं। तो तीन बातें याद रख लेना, यह हमारे शरीर को एक निश्चित आकार देता है। हमारा शरीर ये जो निश्चित आकार में है वह कंकाल की देन है। अगर हड्डियों को हम निकाल दें तो सबका, हमारा, आपका, सबका शरीर एक मांस की गठरी में समा जाएगा, कोई आकार नहीं रहेगा।
सुरक्षा, मस्तिष्क को सुरक्षा प्रदान कर रहा है। हमारे ये रिब्स पसलियाँ जो हैं, हमारे हृदय को सुरक्षित रख रही हैं, हमारे फेफड़े को सुरक्षित रख रही हैं। और साथ ही साथ आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का निर्माण भी होता है, प्लेटलेट्स का निर्माण भी होता है। आपको यहाँ पर जानना चाहिए कि ये जो लंबी अस्थियाँ होती हैं, इन लंबी अस्थियों के किनारों पर लाल अस्थिमज्जा यानी कि रेड बोन मैरो पाया जाता है। और इस रेड बोन मैरो यानी कि लाल अस्थिमज्जा का कार्य क्या है? लाल अस्थिमज्जा का कार्य होता है आरबीसी का निर्माण करना। तो आरबीसी का निर्माण जो किया जाता है वह आरबीएम के द्वारा किया जाता है, लाल अस्थिमज्जा के द्वारा किया जाता है। और वाईबीएम, वाईबीएम यानी कि पीत अस्थिमज्जा, जिसको हम येलो बोन मैरो कह सकते हैं, येलो बोन मैरो के द्वारा डब्ल्यूबीसी का निर्माण किया जाता है। किसका निर्माण किया जाता है? डब्ल्यूबीसी का निर्माण किया जाता है। तो आरबीसी का निर्माण लाल अस्थिमज्जा, डब्ल्यूबीसी का निर्माण पीत अस्थिमज्जा के द्वारा किया जाता है। सही उत्तर हमारा क्या होगा? सही उत्तर होगा हमारा पीत अस्थिमज्जा। डब्ल्यूबीसी की संख्या लगभग कितनी होती है? 5000 प्रति एमएम क्यूब होती है। डब्ल्यूबीसी याद रख लेना एक ऐसी रुधिर कोशिका है जिसमें केंद्रक पाया जाता है, जिसमें केंद्रक पाया जाता है, जिसमें केंद्रक पाया जाता है। और डब्ल्यूबीसी का सीधा संबंध मानव शरीर के प्रतिरक्षा तंत्र से होता है, मानव शरीर के इम्यून सिस्टम से होता है। इम्यून सिस्टम का मतलब यह हमको रोगों से बचाने में कैपेबल, सामर्थ्यवान बनाती है। तो ये ऐसी कोशिका है जिसको आप डब्ल्यूबीसी कहते हैं। तो सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी होगा। क्वेश्चन नंबर चलते हैं दो पर। क्वेश्चन नंबर दो दिया गया है कि अंतः कंकाल का निर्माण भ्रूण के किस परत से होता है? अंतः कंकाल, हमारे शरीर में दो प्रकार के कंकाल होते हैं। कंकाल कितने प्रकार का होता है? स्केलेटन कितने प्रकार का होता है? ध्यान दीजिएगा, स्केलेटन दो प्रकार का होता है। शरीर के बाहरी हिस्सों में पाए जाने वाले कंकाल को एक्सोस्केलेटन कहते हैं, बाह्य कंकाल कहते हैं। और शरीर के आंतरिक हिस्सों में पाए जाने वाले कंकाल को इंडोस्केलेटन कहते हैं, अंतः कंकाल कहते हैं। बाहर बाह्य कंकाल, अंदर अंतः कंकाल। बाहर कौन कौन सा कंकाल पाया जाता है? याद रख लेना, मनुष्य की अगर बात किया जाए तो मनुष्य के जो नाखून और बाल होते हैं, मनुष्य के जो नाखून हैं और मनुष्य के जो बाल हैं, वह बाह्य कंकाल के उदाहरण हैं। पक्षियों की बात अगर कर लिया जाए तो पक्षियों के जो पंख होते हैं वह बाह्य कंकाल के उदाहरण हैं। मछलियों के अगर सल्क की बात कर लिया जाए तो मछलियों के मछलियों के जो सल्क हैं यह बाह्य कंकाल का उदाहरण है। अगर जानवरों के अगर जानवरों के अगर सींग की बात कर लिया जाए, सींग और खुर की बात कर लिया जाए तो यह भी बाह्य कंकाल का क्या है, उदाहरण है।
तो याद रख लेना, क्वेश्चन एक बार पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन बाह्य कंकाल का उदाहरण है या नहीं है, और जब उसमें नाखून और बाल को उत्तर दिया था तो लोग कंफ्यूजन की स्थिति में आ गए थे कि नाखून और बाल कैसे कंकाल हो सकता है। याद रखना, यह भी कंकाल है, यह भी हमारे शरीर को सुरक्षा प्रदान करता है, लेकिन यह कैसा कंकाल है? बाह्य कंकाल। और अंतः कंकाल जो शरीर के आंतरिक हिस्सों में पाया जाता है, जिसमें बोन यानी कि अस्थि आता है और दूसरे नंबर पे कार्टिलेज यानी कि उपास्थि आता है। तो बोन और कार्टिलेज ये अंतः कंकाल है और ये सारी संरचनाएँ बाह्य कंकाल का उदाहरण है। अब यहाँ पर पूछा गया है कि ये अंतः कंकाल का निर्माण किस भ्रूणीय परत से होता है। तो जब भ्रूण का निर्माण होता है तो भ्रूण में तीन परतें होती हैं और इन्हीं तीन परतों के माध्यम से शरीर के विभिन्न अंगों का विकास होता है। और याद रख लेना, जो सबसे बाहर की तरफ होता है, जो सबसे बाहर की तरफ होता है इसको एक्टो कहते हैं, जो मध्य की तरफ होता है इसको मीजो कहते हैं, और जो सबसे अंदर होता है उसको एंडो कहते हैं। एंडो का मतलब सबसे भीतरी और मीजो का मतलब मध्य, और बाहर अगर कोई झिल्ली पाई जाएगी तो उसको हम एक्टो कहते हैं। और इसी में डर्म लगा दीजिए, डर्म, डी ई आर एम, है ना। डर्म का मतलब क्या होता है? त्वचा, स्किन, है ना। तो एक्टोडर्म हो गया, मीजोडर्म हो गया और एंडोडर्म हो गया। ये तीन प्रकार की परत होती हैं, ये तीन प्रकार की परत होती हैं। तो हमारी अस्थि का विकास अगर पूछा जाए तो वह किससे हुआ है, वह किस भ्रूणी परत से हुआ है? वह मध्य वाली परत जिसको आप क्या बोलते हैं, जिसे आप मीजोडर्म कहते हैं, है ना, मध्य परत से हुआ है, जिसे आप मीजोडर्म कहते हैं, मीजोडर्म से हुआ है। सही उत्तर हमारा, सही ऑप्शन हमारा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन, very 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 important question. ठीक है, देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सी अस्थि श्रोणि मेखला, श्रोणि मेखला को पेल्विक गर्डिल कहते हैं, के अंतर्गत नहीं पाई जाती? दो प्रकार की मेखला होती है हमारे शरीर में। मेखला जो होती है वह कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की, एक अंश मेखला और दूसरी श्रोणि मेखला। ठीक है, आपको मैंने पढ़ाया है, आपको मैंने समझाया है, जो लोग नहीं पढ़े हैं, जो नहीं समझे हैं, वो मेरे साथ अभी समझिएगा। मेखला, मेखला का मतलब क्या होता है? मेखला का मतलब होता है गर्डिल्स। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, इसका मतलब क्या होता है? गर्डिल्स। ठीक है, मेखला, गर्डिल्स किसे कहते हैं? ध्यान दीजिएगा, हमारा शरीर जो होता है, ये रीढ़ की हड्डी और ये हमारा जान लीजिएगा, ये हमारी खोपड़ी या खोपड़ा आप समझ लीजिए। ठीक है, अब ये दोनों पैर और ये दोनों हाथ अगर यहां पे जुड़ने वाले हैं, तो यहाँ पर बीच में कोई ज्वाइंटर होगा, कोई ज्वाइंटर होगा, कोई ज्वाइंटर होगा जो इनको आपस में जोड़ेगा। पैर अलग संरचना है, हाथ अलग संरचना है। इन हाथों को इधर जोड़ने के लिए, पैरों को जोड़ने के लिए बीच में कोई ज्वाइंटर होगा। दो पाइप हैं, उनको जोड़ना है तो बीच में ज्वाइंटर लगाते हैं। तो वह ज्वाइंटर का नाम विज्ञान की भाषा में क्या है? गर्डिल्स है। क्या है? गर्डिल्स है। तो जो हमारे हाथों को जोड़ता है उसे हम कहते हैं अंश मेखला। अंश मेखला यानी कि इसको बोलते हैं हम क्या? इसको हम बोलते हैं पेक्टोरल गर्डिल, है ना। इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं पेक्टोरल, पेक्टोरल। और जो हमारे पैरों को जोड़ता है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं श्रोणि मेखला। इसे हम क्या कहते हैं? श्रोणि मेखला। तो यानी कि मेखला जो होती है वो मेखला दो प्रकार की होती है, एक होती है पेक्टोरल, एक होती है अंश मेखला, और दूसरा होता है पेल्विक गर्डिल, यानी कि दूसरा होता है श्रोणि मेखला। याद कैसे करेंगे? जब आप भिन्न लगाते हैं तो अंश ऊपर होता है, हर नीचे होता है, है ना। तो अंश यानी कि ऊपर वाले हिस्से, यानी कि हाथ को जोड़ेगा, और श्रोणि मेखला जो होता है वह जो है हमारे पैरों को जोड़ेगा। तो श्रोणि मेखला में कितनी अस्थियाँ होती हैं? ठीक है, श्रोणि मेखला में कितनी अस्थियाँ होती हैं? श्रोणि मेखला जो पैरों को जोड़ती है, ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे मैंने संरचना लिया हुआ है, है ना, ये श्रोणि मेखला है। इसी में आकर हमारा मेरुदंड यानी कि रीढ़ की हड्डी धंस जाती है। अब यहाँ से पैर एक इधर हो जाता है, एक इधर धंस जाता है, ठीक है। तो इसमें तीन अस्थियाँ कौन है? इसमें एक अस्थि का नाम है ईलियम, दूसरे का नाम है इस्चियम और तीसरे का नाम है प्यूबिस। इलियम, इस्चियम और प्यूबिस, ये तीन अस्थियाँ होती हैं। इन्हीं तीनों अस्थियों को कॉमन रूप से एक अस्थि का नाम दे दिया जाता है, जिसे आप एसिटाबुलम कहते हैं, जिसे आप एसिटाबुलम कहते हैं, एसिटाबुलम कहते हैं, ठीक है। तो ilium, ischium, pubis, ilium, ischium, ilium, ischium, pubis होता है, स्कैपुला नहीं होता है। स्कैपुला तो अंश मेखला का हिस्सा होता है, इस स्कैपुला अंश मेखला का हिस्सा होता है। अंश मेखला, अंश मेखला में चार हड्डियाँ होती हैं, दो इधर दो इधर, तो उसमें से एक होता है स्कैपुला। अभी मैं आगे दिखाऊँगा, आगे मैं समझाऊँगा। अगर आपको स्कैपुला को देखना है तो आप देख सकते हैं, ठीक है। आपके लिए मैंने पूरी व्यवस्था किया है, पूरी मेहनत किया है, ठीक है, ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। देखिएगा, ये पूरा हाथ हमारा जुड़ा है इतने हिस्सों से, इसे ही हम अंश मेखला कहेंगे। अब अंश मेखला में ये पूरा जो हिस्सा आपको दिख रहा है, ये पूरा हिस्सा जो दिख रहा है, इसी को हम क्या नाम देते हैं? स्कैपुला।
और ये है कैल्विकल, जिसको आप कॉलर बोन कहते हैं। तो स्कैपुला और कैल्विकल ये दोनों मिलकर क्या बनाते हैं? ये दोनों मिलकर अंश मेखला का निर्माण करते हैं। ये दोनों मिलकर पेक्टोरल गर्डिल का निर्माण करते हैं, पेक्टोरल गर्डिल का निर्माण करते हैं। तो सही उत्तर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि स्कैपुला, स्कैपुला। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार को देखेंगे ध्यान से, है ना। क्वेश्चन नंबर चार को देखेंगे। क्वेश्चन थोड़े से घुमाकर पूछे गए हैं, थोड़े से बाउंसर होगा, थोड़ा सा गुगली होगा, है ना। तो इन सारी चीजों को आपको देखना पड़ेगा। सीधा सीधा कितना क्वेश्चन आप करेंगे, ठीक है। और मैंने जिस स्तर का पढ़ाया है आपको, जिस लेवल का पढ़ाया है, विश्वास मान के चलिएगा, अगर आप इन क्वेश्चन को अच्छे ढंग से कर लिए बिना कंफ्यूजन का, तो और कोई भी कंफ्यूजन की स्थिति आपको परीक्षा हॉल में देखने को नहीं मिलेगी। इसके लिए मैं आपको आश्वस्त करता हूं, ठीक है। क्वेश्चन पूछा गया है कि the example of hinge joint, hinge joint का एग्जाम्पल क्या होता है, ठीक है। ज्वाइंट कई प्रकार के होते हैं, बेसिकली तीन प्रकार के ज्वाइंट होते हैं। यह एक ऐसा टॉपिक है जो आमतौर पे लोगों को समझ में नहीं आता है एक बार में, ठीक है। एक बार आप मेरे साथ भी पांच मिनट मेरा समय जो है आप लीजिएगा और समझने का प्रयास करिएगा। पूरे पांच मिनट में मैं पूरे ज्वाइंट्स को समझाने की कोशिश कर रहा हूं, ध्यान से समझिएगा। ध्यान से समझने का प्रयास करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा एक बार में। देखिएगा ज्वाइंट्स कितने प्रकार के होते हैं। ज्वाइंट्स तीन प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? तीन। पहले प्रकार का जो ज्वाइंट्स होता है उसको हम बोलते हैं इमूवेबल और फिक्स्ड ज्वाइंट। इमूवेबल यानी कि जो मूव न करे, जो फिक्स हो, ऐसे ज्वाइंट को हम इमूवेबल कहते हैं। जैसे ये स्कल खोपड़ी में पाया जा रहा है। अब यहां की हड्डी जो है, यहां की क्रेनियम है। अब क्रेनियम आठ अस्थियों जुड़ी हैं, लेकिन ये हिल नहीं सकती हैं, इसको हम फिक्स्ड कहेंगे। दूसरा है स्लाइटली मूवेबल ज्वाइंट्स, है ना। स्लाइटली मूवेबल ज्वाइंट्स का मतलब क्या होता है कि ऐसा ज्वाइंट्स जो बहुत हल्का सा, हल्का सा जिसमें गति हो, बहुत ज्यादा गति ना हो, हल्का सा गलती हो, स्लाइटली मूवेबल होता है, ठीक है। जैसे हमारे मेरुदंड के बीच में, ठीक है, जैसे श्रोणी मेखला के बीच में। और तीसरा होता है फ्रीली मूवेबल। फ्रीली मूवेबल का मतलब है कि जो बहुत तेजी के साथ में गति कर सकता है। ये देखिए, ये गति कर रहा है कि नहीं गति कर रहा है, पैर हमारा गति कर रहा है, यहाँ पे गर्दन हमारा गति कर रहा है, ये अंगुलियां हमारी गति कर रही हैं। यहाँ पे जो ज्वाइंट्स हैं, इन ज्वाइंट्स को हम फ्रीली मूवेबल कहते हैं, ठीक है। तो चल अचल संधि कहते हैं, इसको हम बोलते हैं अचल संधि, इसको हम बोलते हैं चल संधि, इसको हम बोलते हैं अपूर्ण संधि, है ना। तो आप इसको भी याद रखना। अब ये स्लाइटली मूवेबल जो होते हैं ये कई प्रकार के होते हैं, ठीक है। कई प्रकार के कौन कौन से हैं, ध्यान दीजिएगा। पहला है बॉल एंड सॉकेट संधि।
इसको हिंदी में कहते हैं कंदुक खल्लिका संधि। कंदुक खल्लिका संधि में क्या है, एक जो बोन होती है वह कंदुक की भांति, कंदुक का मतलब गेंद की भांति होती है, और दूसरी संधि जो होती है वह किस प्रकार से होती है, वह एक सॉकेट की भांति होती है। तो एक बॉल और एक सॉकेट की भांति अगर कोई अस्थि है तो ऐसी जो जॉइंट्स होते हैं उनको हम बॉल एंड सॉकेट कहते हैं। ऐसे कहां पे पाए जाते हैं, ये हमारी ह्यूमरस यहां से जो जुड़ती है इसको हम बॉल एंड सॉकेट कहते हैं, यहां पे जो संधि पाई जाती है। क्योंकि यहां पर अगर आप देखेंगे पीछे अगर फिगर मैंने दिखाया है, पीछे अगर मैंने फिगर दिखाया है, अगर आपको ध्यान हो तो आप खुद ब खुद यहां पर समझ सकते हैं। देखिए ये कहां पर पाया जाएगा, यहां पर देखिएगा ये बॉल की भांति आपको दिख रहा है, ये बॉल की भांति, और इसी में जाकर ये क्या होगा, फिट हो जाएगा। तो यहां पर जो जॉइंट्स पाया जाएगा वो बॉल एंड सॉकेट जॉइंट्स पाया जाएगा, बॉल एंड सॉकेट जॉइंट्स पाया जाएगा। हिंज का मतलब होता है कब्जा, हिंज का मतलब क्या होता है, कब्जा। कब्जा का मतलब क्या होता है, जैसे दरवाजे में आपके कब्जा लगा होता है, वह आपके दरवाजे को यूनिडायरेक्शनल बनाता है, एक ही दिशा में घुमाता है, दूसरे दिशा में नहीं जाने देता है। तो सोचो हिंज कहां पर पाया जाएगा, सोचो सोचो हिंज कहां पर पाया जाएगा, जो एक ही दिशा में, आप हाथ को इधर मोड़ सकते हैं, इधर आप मोड़ सकते हैं क्या, पैर को आप पीछे मोड़ सकते हैं, आगे की तरफ से मोड़ सकते हैं क्या, नहीं मोड़ सकते। वहां पर जो संधि होगा, जो घुटने में पाया जाएगा, जो कोहनी में पाया जाएगा, वो हिंज संधि होगा। आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, आपसे हिंज जॉइंट्स पूछा गया है। तो आपके हिंज जॉइंट्स में कौन सा उत्तर होगा, कोहनी। कोहनी में, घुटने में जो जॉइंट्स पाया जाएगा वह कैसा जॉइंट्स होगा, वह हिंज जॉइंट्स होगा। इस बात को याद रखना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पांच, चार के बाद पांच, अचल संधि इमूवेबल जॉइंट्स का उदाहरण क्या है? अचल संधि, चल का मतलब जो चले, अचल का मतलब जो न चले। देखिएगा पसलियां ये ऊपर नीचे हो सकती हैं, याद रख लेना। अंगुलियां ये तो चलती ही हैं, खोपड़ी नहीं चलती है, तो यह कैसी संधि है, ये अचल संधि के अंतर्गत आ जाएगी। मैंने आपको बताया है तीन प्रकार की संधियां होती हैं, ठीक है, स्लाइटली मूवेबल, मूवेबल और ठीक है नॉन मूवेबल, तीन प्रकार की होती हैं। तो यहां पर खोपड़ी एक ऐसी संरचना है जिसमें पाया जाने वाला जो ज्वाइंट्स है वह कैसा होगा, वह इमूवेबल ज्वाइंट्स का उदाहरण होगा, वह इमूवेबल ज्वाइंट्स का उदाहरण होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर छह। क्वेश्चन नंबर छह को देखेंगे, मनुष्य के शरीर में अस्थियों में पाए जाने वाले कैल्शियम की मात्रा को संतुलित कौन करता है? कैल्शियम की मात्रा को संतुलित कौन करता है? यहां पर थायराइड ग्रंथि या पैराथायराइड ग्रंथि या पीयूष ग्रंथि या फिर इनमें से कोई नहीं। याद रखना, पैराथायराइड ग्रंथि से एक हार्मोन निकलता है जिसको बोलना है हमने क्या, पैराथार्मोन। क्या बताया है हमने, पैराथार्मोन।
पैराथार्मोन एक ऐसा हार्मोन है जो हमारे शरीर में क्या करता है, जो हमारे शरीर में कैल्शियम तथा फास्फेट की मात्रा को, कैल्शियम तथा फास्फेट की मात्रा को नियंत्रित करता है। कैल्शियम तथा फास्फेट की मात्रा को क्या करता है? नियंत्रित करता है। तो कैल्शियम ही वह आवश्यक तत्व होता है जो हमारी अस्थियों के निर्माण में सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो इस वजह से याद रख लेना, यह पैराथायराइड ग्रंथि हमारा सही उत्तर होगा। यहां पर पैराथायराइड ग्रंथि से संबंधित एक बात और याद रख लेना, हमारी पीयूष ग्रंथि जो होती है, हमारी पीयूष ग्रंथि पर सारी ग्रंथियों का नियंत्रण होता है पीयूष ग्रंथि का। इसी वजह से पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहते हैं। लेकिन दो ऐसी ग्रंथियां हैं, एक पैराथायराइड याद रख लेना, पैराथायराइड याद रख लेना, पैराथायराइड, और दूसरा याद रख लेना एड्रीनल ग्रंथि का कॉर्टेक्स नहीं, एड्रीनल ग्रंथि का मेडुला वाला हिस्सा। तो एड्रीनल ग्लैंड का मेडुला वाला हिस्सा और पैराथायराइड ग्रंथि, ये दोनों पर पीयूष ग्रंथि अपना नियंत्रण स्थापित नहीं करती है। <coughs> यानी कि ये मास्टर तो है, लेकिन कुछ बिगड़ैल भी बच्चे होते हैं जो मास्टर का कहा नहीं मानते हैं। तो ये पैराथायराइड और मान लेना ये एड्रिनल मेडुला, ये दोनों ऐसे बिगड़ैल बच्चे हैं क्लास के जो मास्टर की बात नहीं मानते हैं, तो ये दोनों अपवाद होते हैं। बाकी सारी अन्य अंतःस्रावी ग्रंथियों पर पीयूष ग्रंथि का अपना नियंत्रण होता है, इसी वजह से इसे मास्टर कहते हैं। और मास्टर का भी मास्टर यानी कि पीयूष ग्रंथि पर भी अपना नियंत्रण स्थापित कौन करता है? हाइपोथैलेमस। इसी वजह से हाइपोथैलेमस को मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड कहा जाता है, क्योंकि यह पीयूष ग्रंथि पर अपना नियंत्रण स्थापित करता है। आशा करूंगा कि सारी कहानी एकदम क्लियर हो रही होगी, है ना, एकदम कहानी क्लियर हो रही होगी आपको अच्छे ढंग से। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं, सबसे मजबूत अस्थि भाई कहां पे पाई जाती है? सबसे मजबूत अस्थि कहां पे पाई जाती है? हाँ? फीमर में, इनेमल में, जबड़े में, खोपड़ी में, ठीक है। तो आपने नाम सुना होगा फीमर का, ठीक है, कि सबसे लंबी अस्थि कौन सी है? सबसे लंबी अस्थि कौन है? तो सबसे लंबी अस्थि है, सबसे लंबी अस्थि है फीमर, है ना। सबसे छोटी अस्थि कौन सी है? स्टेपीज, है ना। स्टेपीज क्या है? सबसे छोटी अस्थि है। सबसे छोटी अस्थि का नाम क्या है? सबसे छोटी अस्थि का नाम है स्टेपीज। इनेमल याद रख लेना, शरीर का सर्वाधिक कठोर हिस्सा, शरीर का सर्वाधिक कठोर भाग, सर्वाधिक कठोर हिस्सा, सर्वाधिक कठोर हिस्सा कौन सा है? सर्वाधिक कठोर हिस्सा है इनेमल। और सबसे मजबूत अस्थि, याद रख लेना, सबसे मजबूत अस्थि जो है वह किसमें पाई जाती है? वह जबड़े में पाई जाती है। किसमें पाई जाती है? जॉ, इन जा, ठीक है ना। तो जबड़े की अस्थि जो होती है वह सबसे मजबूत अस्थि है, सबसे लंबी अस्थि है फीमर, सबसे छोटी है स्टेपीज, और सबसे कठोर हिस्सा है मानव शरीर का इनेमल, जो कि हमारे दांत में, दांत का जो सबसे बाहरी हिस्सा होता है, इसी को तो आपने नाम दिया है क्या? इसी को तो आपने नाम दिया है इनेमल, ठीक है। तो आशा करूंगा कहानी क्लियर हो रही होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन सात के बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ। दो अस्थियों के संधि स्थल पर कौन सा द्रव पाया जाता है? साइनोवियल या पेरिकार्डियल या सेरिब्रोस्पाइनल या नन ऑफ these, इनमें से क्या है? Two bones are found at the treaty sites में कौन सा पाया जाता है? तो सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड, यह ब्रेन, मस्तिष्क और स्पाइनल कॉर्ड में पाया जाता है। यूपीपीसीएस का सवाल ये पूछा गया है, ठीक है। तो ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में जो फ्लूइड पाया जाता है, जो द्रव पाया जाता है, इसको हम सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड कहते हैं। हमारे हृदय में, हमारे हार्ट में जो फ्लूइड पाया जाता है उसको हम पेरिकार्डियल फ्लूइड कहते हैं। कार्डियल का मतलब ही होता है हृदय, मैं बार बार बता चुका हूं। कार्डियोलॉजी हृदय विज्ञान, कार्डियोलॉजिस्ट हृदय विशेषज्ञ, है ना। और साइनोवियल फ्लूइड क्या होता है? यह बोन, दो बोन जहां आपस में जुड़ते हैं वहां पर ये साइनोवियल फ्लूइड पाया जाता है, ठीक है। यह पहली बोन, यह दूसरी बोन, ये जब आपस में जुड़ती हैं तो यहीं पर जो है यह साइनोवियल फ्लूइड पाया जाता है। और यहीं पर एक अम्ल होता है जिसका नाम है यूरिक अम्ल, और यूरिक अम्ल जब यहां पे जमा होता है तो ये साइनोवियल फ्लूइड को धीरे-धीरे समाप्त करता है और रोग हो जाता है गठिया। तो क्वेश्चन ये भी बनता है कि गठिया नामक रोग में कौन से अम्ल की अधिकता होती है? तो यूरिक अम्ल की, है ना। और यूरिक अम्ल की अधिकता होने से ये जो जॉइंट्स में साइनोवियल फ्लूइड होता है, उस साइनोवियल फ्लूइड की मात्रा को वह कम कर देता है, वो डिक्लाइन कर देता है, और परिणाम क्या होता है? परिणाम वहां पे गाउट यानी कि गठिया की समस्या उत्पन्न होती है। तो ये सारी की सारी बातें याद रखना आप, ठीक ना। ये आपकी परीक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण पेनेंसिया यानी कि रामबाण की भूमिका में हो सकते हैं, और आशा करूंगा कि आपको आनंद भी आ रहा होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं, आठ के बाद क्वेश्चन नंबर नौ। क्रेनियम में अस्थियों की संख्या कितनी होती? क्रेनियम में, ठीक है, थोड़ी सी अस्थियों की संख्या पे बात कर लेते हैं, थोड़ी सी अस्थियों की संख्या पे बात कर लेते हैं। देखिए हमारा जो स्केलेटन होता है, हमारा जो कंकाल होता है, कंकाल कितने हिस्सों में बटा होता है? दो हिस्सों में। एक पहला जिसको अक्षीय हिंदी में बोलते हैं और इंग्लिश में एक्सियल कहते हैं, और दूसरा होता है अपेंडिकुलर। अपेंडिकुलर को हम क्या बोलते हैं? अपेंडिकुलर को हिंदी में हम अनुबंधी कहते हैं या उपांगीय कहते हैं। तो याद रख लेना, अच्छी और उपांगीय दो प्रकार के कंकाल होते हैं। अच्छी के अंतर्गत याद रख लेना, अच्छी कंकाल तंत्र जो है कितने हिस्सों में बटा होता है। यह स्कल, स्कल में टोटल नंबर बोन आप कितनी पाई जाती है? 29, याद रख लेना। इसके बाद वर्टिब्रल कॉलम यानी कि रीढ़ की हड्डी यानी कि कशेरुक दंड यानी कि मेरुदंड, इसमें 26 बोन्स पाई जाती हैं। इसके बाद रिब्स यानी कि पसलियां, पसलियों में टोटल 24 बोन्स पाई जाती हैं। और याद रख लेना, इन पसलियों को आपस में जोड़ने वाली जो संरचना होती है इसको स्टर्नम कहते हैं, उरोस्थि कहते हैं। और उरोस्थि की संख्या होती है एक। कितनी होती है? एक होती है। अगर आप इसको काउंट करेंगे तो आप पाएंगे कि एक्सियल के अंतर्गत टोटल नंबर ऑफ बोन्स कितनी होती है? 80 होती हैं। कितनी होती हैं? टोटल नंबर ऑफ बोन्स कितनी होती है? 80 होती है, 80 होती है। ठीक है, अब यहां पर ध्यान समझना कि ये जो अपेंडिकुलर है, अपेंडिकुलर में हाथ, ठीक है, हाथ आएगा, ठीक है, और पैर आएगा और मेखला आएगी, मेखला, मेखला है ना। तो मेखला के अंतर्गत टोटल 6 अस्थियां आती हैं, ठीक है, जिसमें से 4 अंश मेखला और 2 श्रोणि मेखला होता है। पैर में 60 अस्थियां और हाथ में भी 60 अस्थियां, तो 60 60 120 और 6 126। तो अपेंडिकुलर में टोटल नंबर ऑफ बोन्स 126, 80 और 126 कितना हो गया? 206। यानी कि स्केलेटन के अंतर्गत अस्थियों की संख्या टोटल कितनी होती है? 206 होती है। अब यहां पर क्वेश्चन क्या पूछा गया है? क्रेनियम, ध्यान सुनना, ये जो स्कल है, स्कल का मतलब क्या होता है? स्कल का मतलब होता है खोपड़ी, और खोपड़ी का मतलब क्या होता है भाई? ये गर्दन के ऊपर जो है पूरा, ये पूरा, ये सब खोपड़ी है, ये सब स्कल है। स्कल में देखो, स्कल में कितनी बोन्स आती हैं? एक होता है जो हमारे मस्तिष्क को घेरे रहता है, उसको क्रेनियम कहते हैं। क्रेनियम में 8 अस्थियां आती हैं। यहां से लेके यहां तक का जो हिस्सा है, यहां पे जो हड्डियां पाई जाती हैं क्रेनियम। इसके बाद होता है फेशियल। फेशियल में टोटल नंबर ऑफ बोन्स कितनी होती है? 14। ये चेहरे पर पाई जाती है, चेहरे पे जो पाया जाता है हड्डियां उसको फेशियल कहते हैं। इसके बाद याद रख लेना कर्ण, कान में कौन सी अस्थियां, कितनी अस्थियां पाई जाती है? 6, 3 इस कान में, 3 इस कान में। और कौन कौन सी है वो मैंने आपको ट्रिक बताया था, एम आई एस याद रखना, मैलियस, इनकस और स्टेपीज, है ना, मिस जैसे आप करते हैं। और एक बोन होता है जिसको आप बोलते हैं हायड, हायड है ना, हायड की संख्या होती है 1। अगर आप काउंट करेंगे तो आप पाएंगे कि स्कल के अंतर्गत टोटल नंबर ऑफ बोन्स कितनी होती हैं? टोटल नंबर ऑफ बोन्स होती हैं 29। कितनी होती है? 29, जिसमें क्रेनियम की संख्या कितनी होती है? क्रेनियम की संख्या होती है 8। तो मैंने पूरा 206 हड्डियों का विवरण दिया। आपसे केवल क्रेनियम पूछा गया था, मैंने पूरा 206 हड्डियाँ जो भी आपके शरीर में पाई जाती हैं, जहाँ से भी एनके सिंह को यह लगता है कि सवाल बन सकता है, एनके सिंह उन सारे पॉइंट्स को बताने का प्रयास करते हैं। और मेरा विश्वास है कि आप सभी लोगों को यह क्लास बेहतर ढंग से समझ में आ रही होगी, निश्चित रूप से एक बेहतर रिवीजन हो रहा होगा, है ना। पूरी एनर्जी, पूरी जोश, पूरा उमंग, पूरा ईमानदारी के साथ में आपको ये क्लास डिलीवर किया जाता है। और अंतिम स्तर पर जितना मैक्सिमम हो सकता है उससे अधिक आपको लाभ पहुँचाने की कोशिश किया जाता है कि आपको खूब आनंद आ जाए, खूब बढ़िया से रिवीजन हो जाए। तो जितने भी लोग नए हैं, जो लोग क्लास नहीं किए हैं, वह इन चीजों को याद रखेंगे कि वर्टिब्रल कॉलम में कितनी होती है, हाथ में कितनी होती है, पैर में कितनी होती है, फेशियल कितना होता है, कान में कितना होता है। ये सारी अस्थियों की संख्या आपकी ज़िम्मेदारी है, याद रखो। आप उनका नंबर याद रखते हैं ना, तो आप ये नंबर भी कुछ याद कर लीजिए, ठीक है। दो तीन बार आप लिखोगे ना, याद हो जाएगा, ठीक है। बहुत बढ़िया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। तो भैया क्रेनियम में कितनी हो जाएगी? क्रेनियम में आठ हो जाएगी, ठीक है। क्रेनियम में कितना हो जाएगा? आठ। चलिए अच्छी कंकाल के अंतर्गत कुल अस्थियों की संख्या अभी भैया मैंने पीछे बताया, अच्छी कंकाल में टोटल कितना है? अस्सी। और अनुबंधी कंकाल में टोटल कितना है? अनुबंधी कंकाल में टोटल कितना है? 126। अनुबंधी कंकाल में कितना है? 126, ठीक है। तो ये अपेंडिकुलर है, जिसको आप उपांगीय कंकाल कहते हैं या अनुबंधी हिंदी में बोलते हैं, अनुबंधी कहते हैं। और ये जो है अच्छी कंकाल यानी कि एक्सियल कहते हैं, है ना, अच्छी कंकाल कहते हैं, अच्छी कंकाल कहते हैं, ठीक है, अच्छी कंकाल कहते हैं, ठीक है। तो ये है, तभी तो आप जोड़ते हैं तो इन दोनों को काउंट करने के बाद कितना निकल के आ जाता है? 206। एक वयस्क मनुष्य में अस्थियों की संख्या जो पाई जाती है वो कितनी पाई जाती है? वो 206 पाई जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 10 के बाद 11। मनुष्य के खोपड़ी में कितनी अस्थियाँ होती हैं? पीछे ही तो बताया 29, जिनमें से 8 क्या है? क्रेनियम, 14 क्या है? फेशियल, 6 क्या है? कान में, और एक क्या है? हॉयड। ये चार हिस्से हैं और टोटल मिलकर कितनी होती हैं? 29 बोन्स पाई जाती। कितनी पाई जाती हैं? 29 बोन्स पाई जाती हैं, याद रखना, वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा संधि का एक प्रकार नहीं है? है ना, कौन सा एक प्रकार नहीं है? बॉल एंड सॉकेट मैंने आपको बताया है, ये संधि का प्रकार है। सैडल अंगूठे में कौन सा पाया जाता है? अंगूठे में सैडल पाया जाता है, अंगूठे में सैडल पाया जाता है। रेडियस अल्ना, ग्लाइडिंग, ग्लाइडिंग का मतलब क्या होता है? फिसलती हुई पसलियाँ, है ना। यह भी आप देख सकते हैं कि कितने प्रकार के ये पाए जाते हैं संधि।
यहाँ पर मैंने आपको लिखा है, ठीक है? देखिए बॉल एंड सॉकेट हो गया, है ना? हिंज हो गया, सैडल हो गया, ग्लाइडिंग हो गया, पाइवोट हो गया और इलेप्सॉइड हो गया, ठीक है? Ball and socket, ellipsoid, saddle, hinge, gliding, pivot, ठीक है? पाइवोट, ग्लाइडिंग, ग्लाइडिंग का मतलब होता है जो फिसलती होती है ना? ठीक है? तो याद रख लेना। तो यहाँ पर सही उत्तर हमारा क्या होगा? सही उत्तर होगा मैक्रो। पूछा गया कौन सा नहीं है, तो नहीं में सही उत्तर कौन सा होगा? सही उत्तर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, हमारा सबसे अप्रोप्रिएट उत्तर माना जाएगा, ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला सवाल है, फाल्स रिब्स तथा फ्लोटिंग रिब्स किस अंग में पाई जाती हैं, है ना? फाल्स रिब्स और फ्लोटिंग रिब्स किस में पाई जाती हैं? शायद आर ओ ए आर ओ में ये क्वेश्चन पूछा गया है कि फाल्स रिब्स फ्लोटिंग रिब्स किस अंग में पाई जाती हैं। ध्यान से समझने का प्रयास करना। रिब्स का मतलब क्या होता है? रिब्स का मतलब होता है पसलियां। रिब्स का मतलब क्या होता है? पसलियां, ठीक है। ये पसलियां आपस में यह जुड़ी होती हैं, है ना। यहाँ पे एक देखिए बीच में एक अस्थि पाई जाती है, इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम स्टर्नम कहते हैं। थोड़ा सा मैं मैनुअल तरीके से समझा रहा हूं। बारह में से एक दो तीन चार पांच छह सात, ठीक है, एक दो तीन चार पांच छह सात, ये सात अस्थियां जो होती हैं जो डायरेक्ट स्टर्नम से जुड़ी होती हैं। कुछ महाकाल टाइप का फीलिंग आ रहा होगा, है ना। तो ये जो उरोस्थि, ये इसी को हम क्या बोलते हैं? इसी को हम उरोस्थि कहते हैं, इसी को हम स्टर्नम कहते हैं, इसी को हम क्या कहते हैं? स्टर्नम कहते हैं। ये स्टर्नम से सात पसलियां इधर से, सात पसलियां इधर से आती हैं और ऐसी पसलियां जो स्टर्नम से सीधे रूप से जुड़ी होती हैं इनको सत्य पसलियां कहा जाता है, इन्हें ट्रू बोन्स कहा जाता है, इन्हें ट्रू बोन्स कहा जाता है, ठीक है। ऐसी पसलियां जो अपने ऊपर वाली पसलियों से जुड़ी होती हैं, आठ नौ दस, आठ नौ दस, इन्हें असत्य पसलियां कहते हैं और असत्य पसलियों को हम फाल्स रिब्स कहते हैं, फाल्स रिब्स कहते हैं। और याद रख लेना, ये ग्यारह और बारह, ग्यारह और बारह यह किसी से नहीं जुड़ी होती हैं या पीछे जाकर अपने आप से जुड़ी रहती हैं। इनको तैरती हुई पसलियां कहते हैं या इन्हें फ्लोटिंग रिब्स कहते हैं, या इन्हें फ्लोटिंग रिब्स कहते हैं। यहां पर ध्यान दीजिएगा फिगर में, ठीक है। यहां पर देखिएगा, ट्रू रिब्स एक से सात लेकर, फाल्स रिब्स एक से लेकर दस, इसको बना लीजिएगा एक से लेकर दस, और फ्लोटिंग रिब्स ग्यारह और बारह, ठीक है। तो ये ट्रू, फाल्स, फ्लोटिंग, ये तीन प्रकार की पसलियां पाई जाती हैं, ठीक है। ये इनका नामकरण <clears throat> जो किया गया है, इनका नामकरण किस लिए किया गया है?
तो सत्य ऐसी है जो कि स्टर्नम से जुड़ी है, असत्य ऐसी है जो अपने ऊपर वाली से जुड़ी है, और फ्लोटिंग ऐसी है जो तैर रही हैं। तो ये तीन प्रकार की पसलियाँ पाई जाती हैं, इनको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे अब बात करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है? अगला क्वेश्चन तो ये कहां पे पाई जाती हैं? ये थोरोसिक कैविटी में पाई जाती हैं या थोरोसिक केज में पाई जाती हैं या वक्षीय पिंजर में पाई जाती हैं, है ना भाई, ये पिंजड़े के जैसा है ना, तो याद रख लेना। तेरह के बाद क्वेश्चन नंबर चौदह देखेगा। चौदह क्वेश्चन में क्या दिया गया है? मानव शरीर में दो हड्डियां आपस में कैसे जुड़ी होती हैं? छोटी अस्थियों से, अस्थिबंध लिगामेंट से, मांसपेशियों से या जोड़ों से? यहां पे ध्यान से समझना, यहां पे पूछा गया दो हड्डियां आपस में कैसे जुड़ी होती हैं। दो संरचनाओं को याद रखना, दो संरचनाएं मैं बताने चल रहा हूं और ये दो संरचनाएं आपकी परीक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, ध्यान से इस बात को ध्यान रखिएगा। एक होता है कंडरा, एक संरचना होती है कंडरा, एक संरचना होती है कंडरा, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं टेंडन, जिसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं टेंडन। और दूसरी संरचना होती है स्नायु, और स्नायु को क्या बोलते हैं, स्नायु को बोलते हैं लिगामेंट। स्नायु को क्या बोलते हैं, स्नायु को बोलते हैं लिगामेंट। स्नायु को क्या बोलते हैं, लिगामेंट। तो टेंडन और लिगामेंट दो संरचनाएं हैं, ध्यान दीजिएगा। यहां पर ध्यान से समझना, ये कंडरा जो होता है ऐसी संरचना जो अस्थि को मांसपेशी से जोड़ता हो, बोन टू मसल, अस्थि को मांसपेशी से जोड़ने वाली, मांसपेशियों से जोड़ने वाली जो संरचना होती है, मांसपेशियों से जो जोड़ने वाली संरचना होती है, ऐसी संरचना को हम टेंडन कहते हैं विज्ञान में, ऐसी संरचना को हम कंडरा कहते हैं। और स्नायु एक ऐसी संरचना होती है जो अस्थि को अस्थि से जोड़ती है, अस्थि को बोन टू बोन, अस्थि को अस्थि से जोड़ने वाली जो संरचना होती है, बोन टू बोन जो जोड़ने वाली संरचना होती है, इसको हम लिगामेंट कहते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम लिगामेंट कहते हैं। <coughs> तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सबसे अप्रोप्रिएट उत्तर होगा। और ये दोनों सवाल आपकी परीक्षा में अत्यंत महत्वपूर्ण है, कई बार ये सवाल पूछे गए हैं। खास करके कोई एक दिवसीय परीक्षा है तो उस एक दिवसीय परीक्षा में यहां से सवाल खूब पूछे गए हैं, तो इन दोनों सवालों को आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं, चौदह के बाद क्वेश्चन नंबर पंद्रह, मनुष्य के मेरुदंड कितनी अस्थियों से निर्मित होता है? तो अब यहां पे तैंतीस है, बयालीस है, चौवालीस है, तिरपन है। मुझे पता है कि आपने पढ़ा क्या है, आपने पढ़ा है जो मैंने आपको बताया है। मैंने क्या बताया है, मैंने आपको यह बताया है कि मैंने आपको समझाने का प्रयास किया है कि ये जो अस्थियाँ होती हैं, ये जो बोन होती हैं, जो वर्टिब्रल कॉलम में पाया जाता है, वर्टिब्रल कॉलम में कितनी होती है? 26। लेकिन ये 26 अस्थियाँ जो होती हैं यह वयस्कों में पाई जाती हैं, यह वयस्कों में पाई जाती हैं। अगर हम छोटे बच्चों की बात करें तो याद रख लेना इनकी संख्या कितनी होती है, इनकी संख्या होती है 33। इनकी संख्या कितनी होती है? इनकी संख्या होती है 33। इनकी संख्या 33 होती है। और यही 33 अस्थियाँ आपस में जब वयस्क होता है बच्चा, मैंने बताया है कि शुरुआत में ऐसा माना जाता है कि एक नवजात शिशु में लगभग 300 अस्थियाँ होती हैं, लेकिन जब वयस्क अस्थियों की बात करते हैं आप तो आप कहते हैं 206 हड्डियाँ होती हैं। तो इसका मतलब है कि वो 300 से कम होकर 206 कैसी हुई? जब व्यक्ति या बच्चा जब बड़ा होता है, यानी कि धीरे धीरे वो वयस्क होना शुरू होता है, तो धीरे धीरे अस्थियाँ आपस में ज्वाइंट होती चली जाती हैं, आपस में जुड़ती चली जाती हैं। तो याद रख लेना 33 अस्थियाँ जुड़कर निर्मित हो जाती हैं, 26 अस्थियों में कन्वर्ट हो जाती हैं। तो बच्चों में वर्टिब्रल कॉलम 33 और वयस्कों में वर्टिब्रल कॉलम 26। क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, दिया नहीं गया है 26, तो उत्तर आप हमेशा क्या करेंगे, इसका मतलब है या पूछा गया है बच्चों के संदर्भ में, और बच्चों के संदर्भ में जो आपका सही उत्तर होगा वह उत्तर कितना होगा, वह 33 होगा। ठीक है, आशा करूँगा क्लियर होगा पॉइंट आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर चलते हैं 16। क्वेश्चन नंबर 16 दिया गया है, पेशियों को अस्थियों से जोड़ने वाली संरचना का नाम क्या है? पेशियों को अस्थियों से जोड़ने वाली संरचना का नाम क्या है? मैंने आपको बताया कि बोन टू बोन कौन जोड़ेगा? बोन टू बोन जोड़ेगा लिगामेंट। कौन जोड़ेगा? लिगामेंट। और बोन टू मसल कौन जोड़ेगा? बोन टू मसल कौन जोड़ेगा? वह जोड़ेगा टेंडन। कौन जोड़ेगा? टेंडन। टेंडन का कोई उत्तर दिख रहा है? ऑप्शन नंबर ए, यानी कि इसी को हिंदी में क्या बोलते हैं? कंडरा। यहां पर एक बात जो जरूरी है आपको बतानी, वो ये कि कभी आप हिंदी में कंडरा मत याद रखिएगा, क्योंकि कई बार सवाल ऐसे देता है, हिंदी में भी टेंडन को कंडरा ना लिखकर वो ऐसे लिख देता है टेंडन। ठीक है, तो पता लगा आप कंडरा याद किए हैं और कंडरा मिल नहीं रहा है, तो बड़ी समस्या की बात हो जाएगी। ठीक है, तो इसी वजह से आप टेंडन याद रख लीजिएगा, या फिर आ, आप याद रख लीजिएगा लिगामेंट को स्नायु कहते हैं, लेकिन कई बार इसकी को भी हिंदी में ऐसे लिख देता है लिगामेंट, इसको भी ऐसी तरीके से लिख देता है लिगामेंट। तो कुल मिलाकर आपको ये पता होना चाहिए। ठीक है, आशा करूँगा कि पॉइंट आपको क्लियर समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 16 की बात, क्वेश्चन नंबर चलते हैं 17।
क्वेश्चन नंबर सत्रह में दिया गया है कि अस्थियों में किस लवण की उपस्थिति सर्वाधिक होती है? यानी अस्थियों का जो निर्माण होता है, इसके निर्माण में जल की भी अपनी महत्वपूर्ण भूमिका होती है और विभिन्न लवण की भी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो अभी मैंने आपको पीछे जस्ट पढ़ाया है कि एक ग्रंथि है पैराथायराइड ग्रंथि, जिसका कार्य यह होता है कि यह हमारे शरीर में कैल्शियम और फास्फेट की मात्रा को क्या करता है, विनियमित करता है। तो याद रख लेना, calcium carbonate, calcium phosphate, calcium carbon, sodium carbonate, सही उत्तर हमारा क्या है, कैल्शियम फास्फेट। ऑप्शन क्या होगा, कैल्शियम फास्फेट। यानी कि हमारी जो अस्थियाँ होती हैं वो कैल्शियम और फास्फोरस, इन दो तत्वों से मिलकर बनी होती हैं। वेरी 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 इंपॉर्टेंट, याद रख लीजिएगा, कैल्शियम और फास्फोरस, कैल्शियम और फास्फोरस इनसे मिलकर बनी होती हैं। तो इस वजह से हमारा सही उत्तर क्या होगा, सी। यहाँ पे मैंने आपको बताने का भी प्रयास किया है कि अस्थियों में फास्फोरस पाए जाने की वजह से अस्थियाँ ज्वलनशील भी होती हैं, हवा के संपर्क में आती हैं तो ये जलने लगती हैं। यही वजह है कई बार सिवान में जब गर्मियों के मौसम में हवा तेज चलती है तो अगर कोई जानवरों की हड्डियाँ हैं तो उसमें आग भी लग जाती है, जो कुछ देर तक जलती रहती है जब तक उसमें फास्फोरस बना रहता है। तो हम कहते हैं कि भूत आया भूत आया, जबकि भूत नहीं है, वो फास्फोरस है। याद रख लेना, कलाई की हड्डियों को किस नाम से जाना जाता है? कलाई की हड्डियों को, कलाई है ना, कलाई की हड्डियाँ जहाँ से ये मुड़ती हैं, जहाँ से ये मुड़ती हैं, इनको क्या कहते हैं? मेटाकार्पल्स, टार्सल्स, मेटाकार्पल्स या कार्पल्स। ठीक है, बढ़िया सवाल है, ध्यान से समझना। हड्डियाँ जो अस्थियों, जो अस्थियाँ जो कि हमारे हाथों में पाई जाती हैं, थोड़ा सा देखते हैं। अस्थियाँ जो हमारे हाथों में पाई जाती हैं, देखिएगा, ये जो अस्थि इतनी लंबी सी है जो हमारे हाथ में पाई जाती है, इसको ह्यूमरस कहते हैं। क्या बोलते हैं? ह्यूमरस। क्वेश्चन अगर ये पूछा जाएगा कि हमारे हाथों में सर्वाधिक लंबी अस्थि कौन सी होती है, तो हमारे हाथों में पाई जाने वाली सबसे लंबी अस्थि का नाम होता है ह्यूमरस। ठीक है, क्या नाम होता है? ह्यूमरस। तो ह्यूमरस सबसे लंबी अस्थि है। ठीक है, ह्यूमरस के बाद दो अस्थियाँ आती हैं जिनका नाम क्या है? रेडियस एक का नाम है, दूसरे का नाम क्या है? अल्ना। तो रेडियस अल्ना हो गया। इसके बाद नीचे आएँगे तो ये कलाई है, कलाई जहाँ से घूम रहा है, इसको हम बोलते हैं कार्पल्स। तो उत्तर तो आपको मिल गया, उत्तर क्या मिल गया? कार्पल्स। थोड़ा सा आगे भी देख लीजिए, कार्पल्स के बाद क्या आता है? मेटाकार्पल्स। यहां से घूमा कार्पल्स, इसके बाद कार्पल्स के बाद और अंगुलियों को छोड़ने के बाद ये बीच में जो है ये क्या है? मेटाकार्पल्स। और अंगुलियों में जो अस्थियाँ पाई जाती हैं, चाहे वह हाथ की हो चाहे वो पैर की हो, उन्हें हम फैलिंजस कहते हैं। उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें हम फैलिंजस कहते हैं। उन्हें हम फैलिंजस कहते हैं। तो कार्पल्स, मेटाकार्पल्स और फैलिंजस। कार्पल्स, मेटाकार्पल्स और क्या? फैलिंजस, ठीक है। तो याद रख लेना, ये तीन अस्थियाँ सबसे नीचे पाई जाती हैं। तो कलाइयों में पूछा गया है, तो कलाइयों में कौन सा होता है? कलाइयों में होता है कार्पल्स। क्या होता है? कार्पल्स, कार्पल्स, ठीक है। और टार्सल्स, मेटाटार्सल्स ये पैर में पाई जाती हैं, याद रख लेना। टार्सल्स और मेटाटार्सल्स ये कहां पे पाई जाती हैं? ये पैर में पाई जाती है, ठीक है। टार्सल्स और मेटाटार्सल्स, सॉरी, टार्सल्स और मेटाटार्सल्स ये कहां पे पाई जाती हैं? पैर में पाई जाती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 18 के बाद 19। उपांगीय कंकाल का भाग नहीं है। पीछे मैं बताया हूं और कई बार बताया हूं, दो प्रकार का कंकाल है, एक्सियल है, अनुबंधी है, या उपांगी है, या अपेंडिकुलर कहते हैं, ठीक है, या अपेंडिकुलर कहते हैं। अब यहां पर देखिएगा, अग्रपाद या पश्चपाद। अग्रपाद का मतलब क्या है? हैंड। पश्चपाद का मतलब है लेग्स की बात किया जा रहा है। श्रोणि मेखला पेल्विक और वक्षीय पिंजर यानी कि थोरेसिक। तो उपांगी कंकाल में हाथ तो है, पैर तो है, अंश मेखला भी है, श्रोणि मेखला है, लेकिन ये वक्षीय पिंजर नहीं है। देखिए वक्षीय पिंजर जो है ये तो एक्सियल का हिस्सा है ना, वक्षीय पिंजर जो है ये तो एक्सियल का हिस्सा है ना, एक्सियल का हिस्सा है ना, वह एक्सियल का हिस्सा है। मैंने बताया है आपको, मैंने बताया है आपको अच्छे ढंग से। देखिए ये वक्षीय रिब्स जो है यह अच्छी कंकाल का है, जबकि हाथ, पैर और मेखला ये अनुबंधी यानी कि उपांगी कंकाल के अंतर्गत आता है। तो सही उत्तर हमारा क्या होगा? सही उत्तर हमारा होगा ऑप्शन नंबर डी। हमारा ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर 19 के बाद क्वेश्चन नंबर 20 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 दिया गया है, स्तनियों में बाह्य कंकाल का उदाहरण क्या है? बाह्य कंकाल का उदाहरण क्या है? तो हाथ और पैर, नाखून, बाल और खुर कशेरुक दंड। मैंने आपको क्या बोला है? नाखून हो, बाल हो, खुर हो, सल्क हो, है ना, पंख हो पक्षियों का, या फिर कीटों पतंगों का बाह्य कंकाल जो कि कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है वो हो, वो सब के सब बाह्य कंकाल, वह सब के सब एक्सोस्केलेटन का हिस्सा होते हैं। तो यहां पे याद रख लेना कि अस्थि और उपास्थि यह अंतः कंकाल का हिस्सा होता है, जबकि नाखून हो, बाल हो, खुर हो, ये सारे के सारे जो हैं ये हमारे बाह्य कंकाल का उदाहरण होते हैं, यह हमारे एक्सोस्केलेटन का हिस्सा होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं, 20 के बाद 21 देखेंगे। 21 दिया गया है, वेयर और हैवर्सियन डक्ट्स और मैकेनिज्म फाउंड यानी कि हैवर्सियन नलिका और तंत्र कहां पे पाए जाते हैं? उपास्थियों में, स्तनियों की अस्थियों में, स्तनियों के अंतःकर्ण में या कशेरुओं के मेरुरज्जु में। हैवर्सियन कैनाल, हैवर्सियन नलिकाएं कहां पे इनकी मैकेनिज्म होती है, कहां पे ये फाउंड किए जाते हैं, कहां पर पाए जाते हैं? तो ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, याद रख लेना। इसका उत्तर क्या है? स्तनियों की अस्थियों में। यानी कि हड्डियों को देखकर भी आप यह आसानी से बता सकते हैं, आसानी से आप समझा सकते हैं। कोई भी अस्थि देखकर, कोई भी बोन देखकर आप यह आसानी से बता सकते हैं कि यह अस्थि या यह संरचना, यह स्तनधारियों की संरचना है या नहीं है। तो यहां पर याद रख लेना, अगर उसमें हैवर्सियन कैनाल है तो हैवर्सियन कैनाल का पाया जाना यह इस बात का सूचक है कि वह स्तनधारियों की अस्थियां हैं। क्वेश्चन नंबर चलते हैं 21 के बाद 22। कठोर व्यायाम के समय पेशियों में क्या बनता है? ग्लूकोज से ग्लाइकोजन, वसा से प्रोटीन, ग्लूकोज से प्रोटीन या पायरुविक अम्ल से लैक्टिक अम्ल। जब आप कठोर व्यायाम करते हैं तो व्यायाम करते करते ऑक्सीजन की कमी हो जाती है और ऑक्सीजन की कमी होते होते हमारे शरीर में ग्लूकोज जो होता है उसका विखंडन नहीं हो पाता, और जब ग्लूकोज का विखंडन ऑक्सीजन की उपस्थिति में नहीं हो पाता तो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होने लगता है, और जब ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है तो पायरुविक अम्ल से कौन सा अम्ल बनने लगता है? पायरुविक अम्ल से लैक्टिक अम्ल बनने लगता है, और जब लैक्टिक अम्ल बनने लगता है तो वही थकावट की अनुभूति कराता है, थकावट की अनुभूति कराता है। क्वेश्चन बनता है कि हम अधिक देर तक कार्य करते समय या अधिक देर तक व्यायाम करते समय या अधिक देर तक दौड़ते समय हमारे मांसपेशियों में दर्द की अनुभूति होने लगती है, हमारी मांसपेशियां थकने लगती हैं। इसके पीछे सबसे बड़ा कारण क्या है? तो इसके पीछे सबसे बड़ा कारण है लैक्टिक अम्ल का जमाव होना। और यहीं पर इस बात को याद रखना, एक होता है यूरिक अम्ल, एक होता है कौन सा अम्ल? एक अम्ल होता है यूरिक अम्ल। एक कौन सा अम्ल होता है? एक अम्ल होता है यूरिक अम्ल। यूरिक अम्ल का जमाव होना यह गठिया को प्रमाणित करता है कि गठिया व्यक्ति को हो गया है, ठीक है। और गठिया जब होगा तो वो परमानेंट पेन देगा, वह अस्थाई दर्द देगा। लेकिन लैक्टिक अम्ल जमा हुआ, आप आराम करिए, ये लैक्टिक अम्ल जो है यह पुनः वहां से हट जाएगा और पुनः वहां की मांसपेशियां सुखद अनुभूति करेंगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, 22 के बाद 23।
अस्थि कोशिकाओं को क्या कहा जाता है? कॉन्ड्रोसाइट, लिम्फोसाइट, ऑस्टियोसाइट या थ्रोम्बोसाइट? कमेंट्स करके बताएँगे। अस्थि कोशिकाओं को क्या कहते हैं? सीधा सीधा अस्थियों से संबंधित एक शब्द याद रखना, उसका नाम है ऑस्टियो। इसी वजह से विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत अस्थियों का अध्ययन करते हैं उसे हम ऑस्टियोलॉजी कहते हैं। उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम ऑस्टियोलॉजी कहते हैं। जैसे ऑस्टियोपोरोसिस, ठीक है। और एक बात और याद रखना, अस्थियों में जो लवण की जांच किया जाता है उसे हम बीएमडी के द्वारा प्रदर्शित करते हैं। बीएमडी का मतलब होता है बोन मिनरल डेंसिटी, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है? बोन मिनरल डेंसिटी, यानी कि जो भी अस्थियों में पाए जाने वाले कैल्शियम और फास्फेट की मात्रा है उसको प्रदर्शित करने के लिए बीएमडी टेस्ट किया जाता है। और एक रोग होता है जिसको आप बोलते हैं ऑस्टियोपोरोसिस, ठीक है। ऑस्टियो, फिर देखिए ऑस्टियो लग गया, ऑस्टियोपोरोसिस। तो ऑस्टियोपोरोसिस में कौन सा परीक्षण किया जाता है अस्थियों में? बीएमडी, ये भी याद रखेंगे। तो कुल मिलाकर मैं आपसे ये कह रहा हूं कि अस्थि कहीं भी रहेगा, ऑस्टियो अपना पीछा नहीं छोड़ेगा, ऑस्टियो वहां पर जरूर सम्मिलित रहेगा। और ऑस्टियो का मतलब अस्थि है, तो अगर आप देखेंगे तो ऑस्टियोसाइट्स, साइट्स का मतलब क्या होता है? कोशिका। ये शब्द जो है पकड़ने का प्रयास करिए, ये आप कितना दिमाग में रखेंगे, अपने दिमाग में कितना रखेंगे, आपके दिमाग की एक क्षमता है। ज्यादा दिमाग में रखेंगे तो हैंग करेगा, इस वजह से चीजों को पकड़ने की कोशिश करिए, सीखने, विज्ञान सीखिए, रटिए मत, याद मत करिए, ट्रिक मत याद करिए, ट्रिक से कभी भला नहीं होगा, याद रख लेना। धीरे धीरे आपका इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा, एग्जामिनेशन हॉल में जाएंगे तो कंफ्यूजन की स्थिति में आ जाएंगे। मैं बार बार कहता हूं, कभी भी ट्रिक को याद करने की कोशिश मत करिए, समझ विकसित करिए। साइट कहीं भी लग गया तो साइट का मतलब क्या होता है? कोशिका। इसी वजह से विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत कोशिकाओं का अध्ययन किया जाता है उसको हम क्या बोलते हैं? साइटोलॉजी कहते हैं ना, कोशिका विज्ञान। तो साइट से साइटोलॉजी बन गया। तो साइट कहीं भी है तो कोशिका, तो वह कोशिका जो ऑस्टियो यानी कि अस्थियों से संबंधित है उसको हम क्या बोलते हैं? ऑस्टियोलॉजी। नहीं समझ में आया होगा क्या? नहीं समझ में आएगा तो लिख दीजिएगा कमेंट में, नहीं समझ में आया होगा तो कमेंट्स में लिख दीजिएगा, है ना, कि नहीं सर हमको नहीं समझ में आया। और अगर समझ में आया है तो जरूर लिख दीजिएगा कमेंट में कि यस सर समझ में आ गया है, यस सर जो भी आपने पढ़ाया है वो सब कुछ समझ में आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस के बाद चौबीस, ट्वेंटी फोर क्वेश्चन। इसके बाद एक क्वेश्चन और रहेगा, स्कैपुला स्टर्नम रिब्स किस प्रकार की अस्थियां हैं? तो भैया स्कैपुला चाहे स्टर्नम, अब स्टर्नम समझ रहे हैं कहां पे है, आपको इतना तो पता ही होगा, पसलियों को जोड़ने वाली जो संरचना होती है उसको क्या बोलते हैं? स्टर्नम।
स्कैपुला जो अंश मेखला है, अंश मेखला में एक स्कैपुला, एक कैलिकल है, और रिब्स, ये सब की सब कैसी अस्थियाँ हैं? ये सब की सब चपटी हैं। कैसी हैं ये? ये चपटी हैं, याद रख लेना, यह फ्लैटेंड बोन्स के अंतर्गत आती हैं, ये चपटी बोन्स हैं, ठीक है। अगर इनको आप देखेंगे तो ये खोखली नहीं है। आमतौर पे अस्थियाँ जो होती हैं, आमतौर पे जो बोन होती हैं वो खोखली पाई जाती हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे याद रख लेना, यह ऐसी अस्थि है जो खोखली नहीं होती है, जो कैसी होती है, चपटी होती है। इसके बाद बात करते हैं अगली संरचना पे। अगली संरचना है क्वेश्चन नंबर 25, ये लास्ट सवाल है। पसलियों के विषय में सत्य कथन को आपको पहचान करना है, ठीक है। और मैंने अभी पीछे पूरा रिप्स केज, पूरा क्या पूरा वक्षीय पिंजर, पसलियों के विषय में पूरी एनाटॉमी मैंने बताया, समझाया, और अगर आपने पढ़ा होगा तो निश्चित रूप से आप इस क्वेश्चन को कर लेंगे। पसलियों के विषय में सत्य कथन की पहचान करिए। अच्छा, मानव शरीर में कुल 24 पसलियाँ होती, ठीक है, बताया ना। एक से सात जोड़े की पसलियाँ वास्तविक, वास्तविक का मतलब क्या है? ट्रू रिब्स है ना, रियल बोन्स, या इन्हीं को हम क्या बोलेंगे? ट्रू रिब्स। क्यों ट्रू रिब्स हैं? क्योंकि यह सीधे रूप से हमारे स्टर्नम से जुड़ी होती हैं। जो सीधे रूप से स्टर्नम से जुड़ी होती है उनको हम ट्रू रिब्स के नाम से संबोधित करेंगे। आठ से दस यानी आठ नौ दस जोड़ी की पसलियाँ छदम पसलियाँ हैं। अब शब्द बदलेगा, भावनाएँ थोड़ी बदल सकती हैं, ठीक है। शब्द बदलेगा, भावनाएँ नहीं बदल सकती हैं। पढ़ाने वाला बदल सकता है लेकिन ये कॉन्सेप्ट नहीं बदल सकता है। तो फाल्स रिब्स हैं ये, छदम रिब्स हैं, झूठी पसलियाँ हैं, झूठी एक नंबर की हैं। क्यों? क्योंकि ये स्टर्नम से नहीं जुड़ी हैं। और 11 और 12, 11 और 12 कैसी हैं? तैरती हुई पसलियाँ हैं। तो ये सारे की सारे जितने भी ऑप्शंस दिए गए हैं वो सारे ऑप्शन सही हैं। आशा करूँगा कि ये पूरा स्केलेटन सिस्टम के अंतर्गत जो भी मैंने 206 अस्थियाँ पढ़ाई हैं, ठीक है, इन 206 अस्थियों के पढ़ने के पश्चात बिल्कुल आप ऐसे ही मुस्कुरा रहे होंगे जैसे ये भाई साहब मुस्कुरा रहे हैं, ठीक है। निश्चित रूप से आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस लेवल बिल्डअप हुआ होगा। निश्चित रूप से आपने इस क्लास को करने के बाद जरूर कहा होगा आहा, है ना। तो मिलते हैं अगले सेशन में कुछ और शानदार और कुछ और जानदार प्रश्नों के साथ में। बस इस कॉन्सेप्ट थ्रू क्वेश्चन के थ्रू बने रहिएगा। विज्ञान विषय में आपकी पकड़ बहुत मजबूत होने वाली है। मैंने आपसे पहले ही दिन वायदा किया था कि अगर आप एन के सिंह के साथ में चलेंगे तो निश्चित रूप से आपको इसका फायदा देखने को मिलेगा। मैं क्रमवार तरीके से चैप्टर वाइज पूरा का पूरा जो है विज्ञान खंगालूँगा। अभी मैं बायोलॉजी के सेक्शन को कवर कर रहा हूँ और लगभग लगभग तीन चैप्टर और बच रहा है, उसके बाद ये पूरा बायोलॉजी का सेक्शन कंप्लीट हो जाएगा। इसके पश्चात याद रखना, मैं बॉटनी, मैं फिजिक्स और मैं केमिस्ट्री पर भी आऊँगा और वहाँ पर भी उन सारे क्वेश्चन को कराने का प्रयास करूँगा। Wish you very all the best. आप सभी लोगों को मेरी तरफ से अनंत शुभकामनाएँ। आप सभी लोगों का दिन शुभ हो। आप सभी लोग खूब हँसते रहिए, खूब खिलखिलाते रहिए। निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी, हंड्रेड परसेंट मिलेगी। बस अपने जो कर्तव्य है उस कर्तव्य को कभी भूलिएगा नहीं। अपने दृढ़ निश्चय, अपने डिटर्मिनेशन के पावर को यहां पर रखिएगा, यहां पर, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। थैंक यू, नमस्कार, जय हिंद।